friends welcome to my channel so in this video I am going to share the part 7 of checkability sub-inspector exam preparation this video में मैंने ये topic लिए है minerals exam point of view से जो-जो important point related to this topic मैं सारे इस video में cover करूंगा आपके साथ exam point of view से जो questions पूछे जाते हैं वो मैं आपके साथ इस video में share कर दूंगा and अगर आपको इसका pdf material चाहिए you can download it from the description आपके साथ इसका लिंक भी शेर करूंगा आप वहां से जाके से डाउनलोड कर सकते हैं so let's start the video and video स्टार्ट करने से पहला अगर अभी तक कोई backbone of modern civilization बोलते हैं first question यहां से एक then उसके बाद चार important इसकी varieties हैं तो exam में जो पूछा जाता है चारों के नाम तो नहीं पूछे जाएं के बड़ यह पूछा जा सकता है कि purest form कौन से जो magnetite है purest form of iron ore है and उसके बाद hematite then limonite and cedernite तो यह चार इसकी varieties है purest form है जो magnetite है then उसके बाद कुछ important facts जो udisa है is the largest producer of iron ore तो udisa है largest producer iron ore के मामले में then उसके बाद जो first iron ore जो mining mill थी तो जो वो थी जिसका नाम है singham mining ore mill तो वो कहां पे थी होती जारखंड में तो first iron ore mining मिल जो थी वो singham mining ore मिलती होती जारखंड में then उसके बाद कुछ और important facts जो मद्यापरदेश है is the largest producer of copper सबसे ज़्यदा copper कहां होता है मद्यापरदेश में and करनातिका में करनातिका में करनातिका is the largest producer of gold followed by आंद्रापरदेश तो सबसे ज़्यदा gold कहां पे produce होता है वो होता है करनातिका में and उसके बाद followed by आंद्रापरदेश तो important gold mines है करनातिका की सबसे color gold mines कि तो वो करनातिका की देन हुपती करनातिका एंड रामगिरी यह है आंद्रापरदेश की important जो गोल्ट में मिल ले देन उसके बाद diamond diamond सबसे ज़्यादा होता है हमारा मद्यापरदेश में largest producer diamond की spelling कर लेता है देख ठीक ठीक कर लेना तो उसके बाद diamond ही है सब लाजेस प्रड्यूजर आफ मद्यापरदेश में सबसे ज़्यादा diamond मिलता है और कहा पंद्रत मध्यापरदेश और उसके बाद राजिश्थान आ गया राज़स्थान the largest producer of silver silver सबसे ज्यादा राजचस्थान में मिलता है कर नांटका में सबसे ज़्यादा gold and अन्यापरदेश में diamond करके आपके लिए बनाए हुआ है तो इंपोर्टेंट कोशन है देखो पहला कोशन है विच इस दा इंडियन स्टेट विद हाइस नंबर ओफ माइन्स एस पर 2012-13 तो सबसे ज्यादा माइन्स कहां पर ही यह हमारी आंद्रा प्रदेश में 583 माइन्स हैं और उसके बाद प्लाट्यू इस लोनाज दा मिनрал हाट अफ मिनरल हाट लांड ओफ इन्डिया तो चोटन अध्व पॉर प्लाट्यू को बोलते है हम मिनरल हाट लैंड ओफ इन्डिया दें अल्ट कोस्टिंब्टर इज विच इस बाग्बोन ओंव मोर्र शेलेशन तो मैं अल्रेडि बता च कौन था बाद 2012-13 के सर्वे में वो था उडिसा देन उसके बाद विचिस दा लीडिंग प्रडूसर ऑफ मैगनीज इन इंडिया एस पर 12 11 12 2011 12 तो सबसे सबसे सब्सक्राइब मैगनीज कहां भी था इंडिया में कौन था इस पर 2011 12 वो था मद्याबरदेश में देन यह चेयर कर चुक हो हो लाजटिस प्रडूचर ऑफ गोल्ड कर्नाट का में और इसके कर्नाट का में आगया हमारा घूड डाइमेंड हमारा आगया मद्याबरदेश में एंड लाज उसके बाद विचिस दा लेडिंग state in lead and zinc, reserves, reserves, तो यह कहां पर सबसे ज्यादा reserves है, इनके reserves है, यह हमारे करनाटका में, then the final question is, सबसे oldest oil field, कौन सी है, दिख बोई, oil field है, यह सबसे oldest है, तो यह हमारी, कौन सी स्टेट में, यह हमारी असाम है, दिख बोई, oil field, so यह important questions है, exam में है, अगर कोई question पुछा जाता, hope so, इसी topping में से पुछा जाए, and इस में से ही गवर हो जाए, so video अच्छा लगा, तो like करना, share करना, subscribe नहीं किया, तो subscribe कर लेना, so until take care, see you in my next video.